नमस्कार दोस्तों, dividend stocks खुशखबरी। दोस्तों, एक शेयर पर 160 रुपया का डिविडेंड का ऐलान किया गया है। दोस्तों, पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों, तिमाही नतीजों का दौर जारी है। एक और कंपनी ने नतीजों के साथ साथ डिविडेंड का ऐलान किया है। Procter and Gamble hygiene and health care limited ने निवेशकों के लिए डिविडेंड का ऐलान किया है। कंपनी ने 160 रुपया प्रति शेयर डिविडेंड दिया है। कंपनी की आमदनी और मुनाफा दोनों बढ़े हैं। कारोबारी साल 2022-23 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही में मुनाफा 207 करोड़ रुपए से बढ़कर दो सौ उनतीस करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान आमदनी एक हज़ार एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए से गिरकर एक हज़ार एक सौ तैंतीस करोड़ रुपए पर आ गई। एबिटडा मार्जिन 25.5 प्रतिशत से बढ़कर 27.3 प्रतिशत पर पहुंच गए हैं। मैक्स हेल्थ केयर ने तिमाही नतीजों का ऐलान कर दिया। कारोबारी साल 2022-23 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही में मुनाफा 222 करोड़ रुपए बढ़कर दो सौ नवासी करोड़ रुपया हो गया। इस दौरान आमदनी 1142 करोड़ रुपए से बढ़कर 1335 करोड़ रुपए पर पहुंच गई। इबिडा मार्जिन 27.5 प्रतिशत से बढ़कर 28.9 प्रतिशत पर पहुंच गए हैं। अंबुजा सीमेंट कारोबारी साल 2022-23 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही में मुनाफा तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए से बढ़कर 514 करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान आमदनी 4,312 करोड़ रुपया से बढ़कर 4,440 करोड़ रुपए पर पहुंच गई। इबिडा मार्जिन 15.5 प्रतिशत से बढ़कर 19.2 प्रतिशत पर पहुंच गया। कंसो सीमेंट सेल्स वॉल्यूम तीन प्रतिशत बढ़कर एक दशमलव चार एक करोड़ टन रहा। Stand alone cement cement sale volume छः दशमलव पाँच प्रतिशत बढ़कर आठ दशमलव दो करोड़ टन रहा। Kalyan jewellers quarter three result. कारोबारी साल 2022-23 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही में मुनाफा एक सौ उनचास करोड़ रुपए बढ़कर एक सौ इक्यासी करोड़ रुपया हो गया। इस दौरान आमदनी तीन हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए से बढ़कर पाँच हज़ार दो सौ तेईस करोड़ रुपए पर पहुंच गई। इबिटडा मार्जिन आठ दशमलव चार प्रतिशत से गिरकर सात दशमलव एक प्रतिशत पर आ गया। इबिटडा यानी कामकाजी मुनाफा तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए से बढ़कर तीन सौ सत्तर करोड़ रुपये हो गया। पॉली मेडिक्योर क्वार्टर थ्री रिजल्ट। कारोबारी साल 2022-23 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की अक्टूबर दिसंबर तिमाही में मुनाफा 50 करोड़ रुपए से बढ़कर पैंसठ करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान आमदनी दो सौ पचासी करोड़ रुपए से बढ़कर 340 करोड़ रुपए पर पहुंच गई। इबिडा मार्जिन 24.9 प्रतिशत से बढ़कर 26.9 प्रतिशत पहुंच गया। इबिटडा यानी कामकाजी मुनाफा इकहत्तर करोड़ से बढ़कर 90 करोड़ रुपए हो गए।